आज मैं आपके साथ बहुत ही टीच्टी हरी मिर्च की दही वाली सबजी की रेसिपी सेर कर रही हूँ और यह बहुत ही अमी बनती है तो चलिए बनाते हैं दही वाली हरी मिर्च की सबजी अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर लें और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सियर करना बिलकुल ना भूलें तो यहाँ पर सबसे पहले तो मैंने हरी मिर्च ले ली है तो यहाँ पर मैंने आठ से दस हरी मिर्च ली है और यह मुझे लंबी वाली हरी मिर्च मिल गई है यह भी लेकिन तीखी होती है थोड़ा कम होती है तो बस हरी मिर्च में इस तरीके से चीरा लगा लेंगे से 5 पड़े चमच सर्जो का तेल तेल को गरम होने देंगे तो तेल को मैंने धुआ निकलने तक गरम किया है और इसमें डाल रही हूँ आदा चोटी चमच कलोजी साथ में एक चोटी चमच जीरा इसी के साथ में एक चोथाई चमच मैं इसमें डाल रही हूँ हींग थोड़ा सा सौते होने देंगे सारी चीजों को और अब इसमें मैं डाल रही हूँ अद्रक और लहसुन क्रस्ट करके तो साथ से आठ मैंने लहसुन लीती थोड़ा सा अद्रक लिया था और कूट लिया था उसे तो अब इसे भी थोड़ा सा सौते कर लेंगे जब तक जब तक की हलका सा color ना change हो जाए तो देखे जब इस तरीके से color change हो जाए ना तब इसमें डाल देंगे मिर्च अब मिर्च को अच्छे से भून लेंगे थोड़ा दूर से ही आप भूनिएगा मिर्च को क्योंकि मिर्च क्या होती है चटकती है जब तेल में जाती है ऐसे जब अच्छे से आप चीरा लगाते हैं तो मिर्च कम चटकती है फिर भी आप थोड़ा सा गैस से दूर रहिएगा तो इसे इस तरीके से भूनेंगे, अच्छे से भूनेंगे, फ्लेम मीडियम रखेंगे, मीडियम फ्लेम में इसे अच्छे से भूनेंगे लगातार चलाते हुए इस तरीके से, तो यहाँ पर मिर्च भून गई है, इसे निकाल लेते हैं तो यहाँ पे मिर्च को फ्राई करते समय आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आपको medium flame में ही मिर्च को फ्राई करना है बहुत जद अगर high flame में मिर्च को फ्राई करेंगे तो मिर्च अच्छे से फ्राई नहीं होगी तो यहाँ पे मैंने मिर्च को फ्राई कर लिया है और प्लेम बिल्कुल लो कर लिया है इसमें डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर इसी के साथ में आदा चोटी चम्मच हल्दी पाउडर एक बड़ा चम्मच कास्मीरी लाल मिर्च पाउडर कास्मीरी लाल मिरिच पाउडर इसलिए डाल लें हूँ क्योंकि बहुत तीखा नहीं होता है बहुत अच्छा कलर देता है बहुत हलका सा तीखा होता है अब मैं इसमें डाल रही हूँ डेड़ बड़े चम्मच सौंप का पाउडर साथ में एक बड़ा चम्मच अमचुर पाउडर यहीं ड्राइ मैंगो पाउडर तो यहां पर आपको सौंप का जो पाउडर लेना है वो दरदरा सा लेना है बहुत ज़्यादा महीन नहीं लेना है तो बस आदे मिनिट तक भूनेंगे और अब इसमें डालेंगे ताजा दही आधा कप और लगतार चलाएंगे जब तक जब तक की दही तेल ना छोड़ दे तो अब मैंने फ्लेम को मीडियम कर लिया है तो आप medium to medium high flame में लगातार चलाते हुए इस तरीके से जब तक दही ना तेल छोड़ दे तब तक बताएं और अब इसमें मैं डाल रही हूँ स्वादनुसा नमक तो नमक आपको अपने टेस्ट के according डालना है अच्छे से mix करेंगे और अब इसमें डाल देंगे हरी मिर्च तो ये देखिए मैंने हरी मिर्च भी डाल दी तो दही डालने के बाद अगर आप अच्छे से नहीं चलाएंगे तो क्या होगा कि दही फट जाएगा और पानी छोड़ देगा और फिर आपका ये जो अचार है न वो अच्छा नहीं लगेगा तो अब मैं इसे कवर कर रही हूँ और 2-3 मिनट तक मीडियम फ्लेम में पका लूँगी तो यहाँ पे 2-3 मिनट हो गए है और ये देखिए हरी मिर्च अच्छे से पक गई है मसालों के साथ में मिक्स हो गई है तो बस एक मिनट तक इसे और पका लेंगे इसी तरीके से और यहाँ पे बस अब मैं फ्लेम को आफ कर रही हूँ तो तीखा चटपटा बहुत ही टेस्टी जटपट बनने वाला हरी मिर्च का अचार बन करके तयार है आप इस रेसिपी को जरूर ट्राइ करेगा आपको बहुत पसंद आएगी और अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती है तो आप आमेजिंग किचन रेसिपीज को करने सबस्क्राइब अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सेर जरूर करें साथ में कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको हमारी डेसिपीस कैसी लगती है थैंक यू पर वाचिंग वीडियो